तो ये है बोट का नया sound bar boat Aavante bar Mystiq. ये है हंड्रेड what sound bar, आता है छह हजार रुपए की कीमत पर। फाइनली इसे हमने बाय कर लिया है और आज की इस वीडियो में हम इसका डिटेल रिव्यू करेंगे, देखेंगे कि बिल्ड क्वालिटी कैसी है, परफॉर्मेंस कैसी है, टेस्ट करेंगे कि इसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी है, क्या आपको सिक्स थाउजेंड के प्राइस पॉइंट में बोट का ये नया soundbar बाय करना चाहिए या फिर नहीं। एंड इसी के साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करते चलेगा। आप स्मार्ट ऑडियंस हो, बताने की जरूरत नहीं है, अगर अच्छा होगा कंटेंट तो आप सब्सक्राइब कर ही दोगे। आइए चलिए वीडियो को यहाँ पर आप शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले आपके फायदे की बात कर लेते हैं। क्रोमा ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के बारे में आपने सुना ही होगा। जी हाँ, बस इसी प्लेटफॉर्म पर चल रही है क्रोमा की मैजिकल समर सेल और यहां पर आपको इस सेल में इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स पर काफी तगड़े वाले डिस्काउंट्स देखने मिल रहे हैं। और स्पेशली अगर मैं बात करूं एसीज की, रेफ्रिजरेटर की, एयर कूलर की, फैंस की, इन डिवाइसेस, इन कैटेगरीज पर आपको और भी तगड़े वाले डिस्काउंट्स देखने मिल रहे हैं। तो मेरे हिसाब से अगर आप इस समर सीजन इनमें से कोई भी कैटेगरी का प्रोडक्ट बाय करने की प्लानिंग कर रहे हो then definitely Croma website जरूर चेकआउट करो, क्योंकि यहां पर आप और भी पैसे सेव कर पाएंगे। और लिंक जो है सेल की वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और इस सेल की अच्छी बात यह है कि यहां पर आपको पूरे सेल में सिर्फ एक बैंक के कार्ड पर डिस्काउंट नहीं मिलने वाला है, यहां पर आपको हर दिन डिफरेंट डिफरेंट कार्ड्स पर डिस्काउंट मिलने वाला है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि यहां पर आप देख सकते हो मंडे के दिन यहां पर आपको I D F C bank के कार्ड पर डिस्काउंट देखने मिल रहा है, फ्राइडे के दिन यहां पर आपको एच डी एफ सी के कार्ड पर डिस्काउंट देखने मिल रहा है। तो अगर आपके पास किसी दिन एक कार्ड नहीं है तो नेक्स्ट डे यहां पर आप शॉपिंग कर सकते हो। लिंक आपको सेल के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आइए आते हैं हमारे टॉपिक पर। तो यहां पर मैंने प्रोडक्ट को अनबॉक्स कर लिया है। ये एक two point one channel sound bar है। तो यहां पर आपको soundbar के साथ सबवूफर का सेटअप देखने मिल जाता है। सबसे पहले बॉक्स में आपको ये सबवूफर देखने मिल जाएगा। सबवूफर एक ऐसा पार्ट है जिसके थ्रू जो बेस है वो बूम बूम वाला बेस है वो प्रोड्यूस होता है। वेल, इसकी अगर बात करी जाए तो इसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, थोड़ा सा हैवी है, एक हाथ से थोड़ा सा मुश्किल है। अगर आप जिम वगैरह जाते हो तो ऐसा उठा पाओगे, लेकिन थोड़ा सा कमजोर हो तो आपको ऐसे उठाना पड़ेगा। Okay, just a joke. Okay, तो इसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है एंड ये वुड का बनाया गया है और वुड वाले जो सबवूफर्स होते हैं उनमें आपको बेस अच्छा मिलता है। वेल, इसके अंदर आपको five point two five inch का बेस ड्राइवर मिल जाता है। अब स्पेक्स के हिसाब से आपको बेस अच्छा मिलना चाहिए, अब परफॉर्मेंस एक्चुअल कैसी है वो आपको आगे पता चलेगा। वेल, इसके अलावा यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, कहीं पर भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया, ऐसा नहीं लग रहा कि यहाँ पर कॉस्ट कटिंग वगैरह करी गई है। इस सबवूफर के पीछे से एक वायर निकलती है, सिंगल वायर है जो कि डायरेक्टली जाती है इस soundbar में। तो यहाँ पर आपको अलग से इसे पावर देने की जरूरत नहीं है, एक ही सिंगल वायर है जो कि soundbar में जाती है और soundbar को पावर से कनेक्ट करना है। ये चीज काफी बढ़िया लगी है। वेल, soundbar की अगर बात करी जाए तो कुछ इस प्रकार का आपको ये soundbar देखने मिल जाता है। अगेन इसकी भी बिल्ड क्वालिटी काफी बढ़िया है, दोनों ही यूनिट्स यहाँ पर प्रीमियम लग रहे हैं, कहीं पर भी हमें मटेरियल से कॉम्प्रोमाइज नहीं देखने मिल रहा है। फ्रंट की अगर बात करी जाए तो यहाँ पर आपको मेटेलिक मेश देखने मिल जाता है, सेंटर में यहाँ पर आपको बोट का लोगो दिया गया है और जस्ट उसके ऊपर यहाँ पर हमें ये डिस्प्ले मिल जाता है जिसमें हमें वॉल्यूम लेवल्स और डिफरेंट डिफरेंट जो मोड्स हैं वो दिखाई देते हैं। टॉप की तरफ यहाँ पर हमें ग्लॉसी फिनिश दी गई है और इसके बैक साइड में हमें यहाँ पर पोर्ट्स के ऑप्शन देखने मिल जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमें सबवूफर का आउटपुट पोर्ट देखने मिल जाता है। इसके अलावा ऑक्स इन पोर्ट दिया गया है, ऑप्टिकल पोर्ट दिया गया है और H D M I arc port भी यहाँ पर आपको देखने मिल जाता है। इसी के साथ इस soundbar में आपको ब्लूटूथ वर्जन फाइव पॉइंट थ्री का सपोर्ट भी देखने मिल जाता है। अब फाइव पॉइंट थ्री का बेनिफिट ये है कि यहाँ पर इसकी रेंज थोड़ी सी बढ़िया है, ट्रांसमिशन थोड़ा सा अच्छा है, इस वजह से आपको ऑडियो क्वालिटी भी अच्छी मिलेगी और थोड़ा सा रेंज भी जो है ब्लूटूथ कनेक्टिविटी में ओल्डर वर्जन के कंपैरिजन में थोड़ा सा बढ़िया मिलने वाला है। वेल, यहाँ पर इसके अलावा इसको कंट्रोल करने के लिए आपको ये टिपिकल बोट के स्टाइल वाला रिमोट देखने मिल जाता है। इसके अंदर बैटरीज वगैरह भी आपको बॉक्स में ही देखने मिल जाती हैं। इस रिमोट की अगर बात करी जाए तो यहाँ पर आपको कुछ क्विक सेटिंग्स दिए गए हैं like music mode, news mode, movie mode और थ्री डी मोड। आप इन पर स्विच कर सकते हो। थ्री डी मोड उतना कुछ खास काम नहीं करता, जस्ट एक लाइक थोड़ा सा आपको चेंज देखने मिलेगा, ऐसा कुछ एक्चुअल थ्री डी नहीं मिलने वाला है। वेल, इसके अलावा यहाँ पर अच्छी बात यह है कि ट्रेबल एंड बेस को कंट्रोल करने का ऑप्शन दिया गया है और ये आपके लिए आगे काम आने वाला है। कैसे काम आएगा वो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। वेल, इसके अलावा बॉक्स में आपको कुछ बुकलेट्स, वारंटी कार्ड और वॉल माउंटिंग के लिए स्क्रूज वगैरह देखने मिल जाते हैं। वारंटी के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर बॉक्स के अंदर एक कार्ड देखने मिल जाता है जिसके अंदर एक क्यू आर कोड स्कैनर दिया गया है। आपको इसे स्कैन करना है, बोट की वेबसाइट पर जाना है और सबसे पहले अपना जो प्रोडक्ट है इसे रजिस्टर करवाना है, इनवॉइस वगैरह अपलोड करके। उसके बाद ही जो वन ईयर की वारंटी है वो आपके प्रोडक्ट पर एक्टिवेट होगी, तो ये भी आपके लिए जानना जरूरी है। वेल, ये तो हो गई प्रोडक्ट की बात। तो प्रोडक्ट एज सच जो है कुछ दिक्कत नहीं लग रहा है, एकदम बढ़िया है। बिल्ड क्वालिटी वगैरह बोट के हर प्रोडक्ट में अच्छी देखने में जाती है। अब सबसे पहले आराम से आप इसके कुछ ऑडियो सैंपल सुनिए, उसके बाद मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करता हूं।
हंसी थी, उलझा था खुद मैं और तू भी एक पहेली, ना सुलझ सके हम ना सुलझी पहेली। उलझा था खुद मैं और तू भी एक पहेली, ना सुलझ सके हम ना सुलझी पहेली। रातों से पूछा क्या तुम भी जागती हो क्या, हम सोए नहीं है जैसे एक जमाना गुजर गया रास्ते।
कल्याण, आज की बम्पर कमाई एक लाख बावन हजार।
वाह, सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए।
तो ये थे soundbar के कुछ ऑडियो सैंपल्स। अब आपको थोड़ा बहुत तो आइडिया लग चुका होगा कि ये soundbar कैसे परफॉर्म करता है, बट I know साथ ही साथ यहाँ पर आपकी एक छोटी सी कंप्लेंट भी होगी कि यार हम जब soundbar बाय करेंगे तो हम उसमें म्यूजिक वगैरह प्ले करके देखेंगे, बॉलीवुड म्यूजिक प्ले करेंगे, मूवीज वगैरह प्ले करेंगे, एक्शन सीन्स प्ले करेंगे, हमें वो जानना है कि उस टाइम पर इसकी ऑडियो परफॉर्मेंस कैसी है। वेल, उसका भी इंतजाम मैंने आपके लिए किया है। इस वीडियो में नहीं दिखा सकता because copyright issue हो जाएगा, फिर यार चैनल बंद हो सकता है, लेकिन आपने tech start को फॉलो करा है तो हम हर पॉसिबल चीज आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में सैंपल वीडियो के आगे एक लिंक मिल जाएगी, उस लिंक पर क्लिक कीजिए, वहां पर मैंने आपको प्रॉपर म्यूजिक वीडियोस, इसके अलावा काफी सारे मूवीज और ट्रेलर्स वगैरह प्ले करके दिखाए हैं ताकि आपको पता चल सके कि प्रैक्टिकल लाइफ में इसकी ऑडियो परफॉर्मेंस कैसी होने वाली है। बट एक फैक्ट दोस्तों, चाहे मैं जितनी भी कोशिश कर लूँ एक सिंपल माइक और ये सिंपल सेटअप के थ्रू, इसका जो एक्चुअल एक्सपीरियंस, जो लाइव एक्सपीरियंस है ना, वो आपको एक सिंपल वीडियो के थ्रू नहीं प्रोवाइड करा सकता हूं because ये टोटली इंपॉसिबल है। इसलिए बात करते हैं मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस की। सिंस मैंने काफी सारे और साउंड बार्स भी यूज कर रखे हैं तो मुझे एक अच्छा खासा आइडिया है कि ये साउंड बार बाकी के कंपैरिजन में किस पोजीशन पर स्टैंड करता है और इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। वेल, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स हैं। इसमें आपको H D M I ARC port मिलता है। अगर आप जो है किसी भी साउंड बार को अपने टीवी के साथ में कनेक्ट कर रहे हैं तो बेस्ट मेथड है H D M I ARC port के थ्रू कनेक्ट करना। मार्केट से एक अच्छा सा H D M I cable ले लीजिए, वेल मैं लिंक भी उसके नीचे डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, और इसके बाद टीवी के साथ कनेक्ट कीजिए। H D M I ARC port के थ्रू आपको जो ट्रांसमिशन है वो काफी बढ़िया देखने मिलता है और ऑडियो क्वालिटी आपको और भी अच्छी देखने मिलती है। सेकंड ऑप्शन, आप ऑप्टिकल पोर्ट के थ्रू भी कनेक्ट कर सकते हैं। थर्ड ऑप्शन, अगर आपको मोबाइल वगैरह के थ्रू सॉन्ग वगैरह प्ले करना है then आप ब्लूटूथ यूज कर लीजिए, ब्लूटूथ भी अच्छा है, बट बेस्ट मेथड जो है वायर्ड मेथड होता है, सबसे बेस्ट जो है वो H D M I port के थ्रू कनेक्ट करना है। साथ ही साथ जैसे मैंने इस साउंड बार को फिलहाल रखा है, आपको इसको ऐसे बिल्कुल सेटअप नहीं करना है। जैसे कि आप अभी फिलहाल इमेज में देख रहे हैं, आपका जो सेटअप है वो एक्जैक्टली ऐसा होना चाहिए। जो सबवूफर है उसको हमेशा आपको फ्लोर पर रखना है और साउंड बार जो है उसको आपको ऊपर रखना है। अगर आप ये सेटअप रखोगे तो आपको जो बेस है ना वो एकदम तगड़ा वाला मिलेगा और जो वाइब्रेशंस है ना वो आप लिटरली फ्लोर में और जो different different sofa and objects आपके घर में उन पर आप ये फील कर पाओगे। तो आपको ये दो चीजें ध्यान रखनी है। बात करते हैं यहाँ पर इसके एक्चुअल ऑडियो क्वालिटी की, इसकी ऑडियो क्वालिटी मेरे हिसाब से कैसी है। ओके, तो यहाँ पर सबसे पहले इसको सुनते ही एक चीज क्लियर हो जाती है कि भाई साहब इसके अंदर जो बेस है ना वो काफी बढ़िया मिलता है। तो जो व्यूअर्स यहाँ पर एकदम तगड़ा वाला बेस चाहते हैं, प्रॉपर वो बूम बूम वाला बेस चाहते हैं जिससे घर हिल जाए, वेल घर तो यहाँ पर नहीं हिलेगा, लेकिन जब आप थोड़ा सा वॉल्यूम ऊपर लेके जाते हो ट्वेंटी के ऊपर तो लिटरली आप वो जो वाइब्रेशंस है ना वो आप फील कर पाते हो खुद के अंदर। इवन जो सोफा वगैरह है उस पर भी आप जो है, जो चेयर वगैरह उस पर भी आप जो वाइब्रेशंस है वो फील कर पाओगे। एक्शन सीन्स में भी यहाँ पर जो लाइक सिनेमैटिक इफेक्ट है ना वो आपको थोड़ा सा यहाँ पर मिल जाता है। इसके अलावा अगर आप म्यूजिक वगैरह सुनो जिसमें बेस थोड़ा सा ज्यादा है तो उस दौरान भी आपको जो ओवरऑल एक्सपीरियंस है वो यहाँ पर आपको अच्छा देखने मिलता है। वेल अगर बात करी जाए मिड्स की और हायर फ्रीक्वेंसीज यानी ट्रिबल की, तो वो भी यहाँ पर अच्छे हैं, लेकिन बेस के चक्कर में यहाँ पर ये जो मिड्स और ट्रिबल है यानी हायर फ्रीक्वेंसीज है वो थोड़े से सप्रेस हो जाते हैं। वेल ये नॉर्मल यूजर के लिए नोटिस कर पाना मुश्किल है, बट सिंस मैंने काफी सारे और भी साउंड बार्स यूज कर रखे हैं, मेरे पास फिलहाल अभी और भी अदर साउंड बार्स हैं, तो उनके साथ जब मैंने कंपेयर करके देखा, कंपेयर करके जब सुना तो मुझे ये डिफरेंस पता चला। तो यहाँ पर जो मिड्स और हायर फ्रीक्वेंसीज है वो थोड़े से यहाँ पर सप्रेस हो जाते हैं। एंड हाँ, इसके अलावा कुछ मोमेंट्स में मैंने ये भी नोटिस करा है कि यहाँ पर जो ये सबवूफर है थोड़ा सा कुछ कुछ जगहों पर एक्स्ट्रा बेस प्रोवाइड कराता है जहां पर रिक्वायर्ड नहीं होता है। तो आपको कहीं कहीं पर ये फील हुआ कि यार ये थोड़ा सा ज्यादा ही आवाज कर रहा है, मतलब यहाँ पर ये चीजें नीडेड नहीं है। वेल इन प्रॉब्लम्स को आप काफी हद तक कंट्रोल कर सकते हो। पूरी तरीके से एलिमिनेट करना मुश्किल है, बट यस काफी हद तक आप कंट्रोल कर सकते हो और आपको ओवरऑल एक्सपीरियंस जो है और भी बेटर मिलेगा। वेल, अगर आप एक नॉर्मल यूजर हो तो आपको शायद से ये सारी प्रॉब्लम्स नोटिस हो, बट फिर भी मेरा काम है बताना और आपको ये बताना कि आप कैसे बेस्ट परफॉर्मेंस पा सकते हो। ओके, तो इसकी ओवरऑल ऑडियो क्वालिटी ऐसी ऐसा कोई दिक्कत तो नहीं आने वाली, बट और भी कैसे आप यहाँ पर परफॉर्मेंस थोड़ा सा बेटर इंप्रूव कर सकते हो वो मैं बताता हूँ। तो रिमोट के अंदर आपको यहाँ पर बेस एंड ट्रेबल का कंट्रोल देखने मिल जा रहा है। मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि जब भी आपके घर पर ये soundbar आए, जब भी आप लें, तो आप जो है एक बार बेस एंड ट्रेबल को ऊपर नीचे करके देख लीजिए, आप जो है डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स पर सेट कीजिए और देखिए कि आपके हिसाब से आपको कौन सा लेवल जो है परफेक्टली फिट लग रहा है आपके हिसाब से। वेल अपार्ट फ्रॉम this इसकी ऑडियो क्वालिटी अच्छी है। जिस प्राइस पॉइंट में प्रोडक्ट आ रहा है आपको अच्छी खासी ऑडियो क्वालिटी यहाँ पर मिल जाती है। मेरे हिसाब से आपको ये प्रोडक्ट निराश नहीं करेगा। कुछ सेटिंग्स हैं जिनको आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, ट्रेबल एंड बेस के साथ थोड़ा सा खेलिएगा और सेटिंग्स वगैरह चेंज करके देखिएगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। ब्लूटूथ कनेक्शन भी अच्छा है, काफी अच्छी तरीके से यहाँ पर जो है ऑडियो प्ले हो जाते हैं, ऐसा कोई दिक्कत भी नहीं आती है। अगर आप टीवी के साथ में से एच डी एम आई port के थ्रू कनेक्ट करते हैं तो आप टीवी के रिमोट से soundbar को भी कंट्रोल कर पाएंगे। तो ओवरऑल प्रोडक्ट अच्छा है। फाइनली क्या आपको बाय करना चाहिए या फिर नहीं? देखिए दोस्तों, अगर आपके बजट में ये soundbar फिट होता है, छह हजार रुपए के price point, six thousand three hundred rupees के आसपास इसकी प्राइसिंग होती है नॉर्मली, तो इस प्राइस पॉइंट में अगर आपको मिल रहा है तो डेफिनेटली आप इसे बाय कर सकते हो। ये प्रोडक्ट आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगा। इसकी जो Buying Link है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसी के साथ अगर अपना बजट आप थोड़ा सा बढ़ा सकते हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप जो है सेवन थाउजेंड रुपीज में boat Orion ले लीजिए, उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वो इससे बेटर soundbar है, सेवन थाउजेंड रुपीज के प्राइस पॉइंट में आता है, थोड़ा सा महंगा है, बट उसमें आपको ऑडियो क्वालिटी और भी बढ़िया मिलेगी। और अगर आपका रूम साइज जो है वन फिफ्टी स्क्वायर फीट से बड़ा है तो भी वो आपके लिए इनफ होगा। ये जो है hundred square feet, hundred and twenty square feet के रूम के लिए इनफ होने वाला है। वो थोड़ा सा बेटर है, उसमें ऑडियो क्वालिटी और ऑडियो सिग्नेचर भी थोड़ा सा बढ़िया देखने मिलता है। एंड इसके अलावा क्रोमा जो सेल की लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। क्रोमा की सेल चल रही है जैसे कि मैंने आगे आपको बताया, तो लिंक उसके नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। I hope video पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए। कोई भी आपका क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है, नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय, सायोनारा।